गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हिंदी की ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत। तो आज हम बात करेंगे अपने पाठ्यपुस्तक गुलमोहर के पाठ आठ, Shabash!sunita Williams की। तो इस पाठ के बारे में बहुत सारी चीज़ें हमने जानी, इस पाठ के सारांश को जाना, कठिन शब्दों को जाना, पाठ वाचन किए, शब्दार्थ को जाना और हमने अब तक अपनी कॉपी में कठिन शब्द और शब्दार्थ लिख लिए हैं। इसके पिछले भाग में हमने वीडियो के माध्यम से भी और अपने पीडीएफ के माध्यम से भी हमने इस पाठ के पठित, इस पाठ के पुस्तकीय अभ्यास को पूरा किया था। तो पुस्तकीय अभ्यास के बाद अब बारी है उन प्रश्नों को आ, के बारे में बात करने की या उस उन प्रश्नों की चर्चा करने की जो हम अपनी कॉपी में करेंगे। कॉपी वाले भाग को जानेंगे और उसका अभ्यास करेंगे।
पहले भी हमने इस पाठ के कठिन शब्दों को जाना है, पर दोबारा एक बार आप देख लीजिए, दोबारा से अभ्यास कर लीजिए और आपको किस प्रकार लिखना है वो भी जान लीजिए। पाठ आठ, Shabash!sunita Williams. कठिन शब्द तीन बार लिखें। शब्द, पहला शब्द है Euclid, Florida, institute, technology, snowboarding, astronaut, व्यवस्थित, स्पेसशिप, गुरुत्वाकर्षण, रोजमर्रा, भाव विभोर, स्पर्श, मिसाल, ध्येय, दिलेर, जीवट। ये सोलह शब्द हैं जो आपको अपनी कॉपी में लिखना है और प्रत्येक शब्द को तीन बार लिखना है। कठिन शब्दों के बाद अब शब्दार्थ की बारी। स्पेस, अंतरिक्ष, स्पेसशिप, अंतरिक्षयान, रोजमर्रा, हर रोज, फिलहाल, अभी, मिसाल, उदाहरण, दिलेर, साहसी,
दिक्कत, परेशानी, गुरुत्वाकर्षण, पृथ्वी का आकर्षण बल, भाव विभोर, भावों से भरा, स्पर्श, छुअन, ध्येय, लक्ष्य, जीवट, साहस या हिम्मत। तो ये शब्दार्थ आपको अपनी कॉपी में लिखना है। कठिन शब्द तीन बार लिखने हैं, शब्दार्थ लिखना है और आगे अब प्रश्नोत्तर की बारी। वाक्य बनाओ, इन शब्दों से वाक्य बनाने हैं आपको। मुश्किल, बारिश, आइसक्रीम, दिलेरी, मिसाल। और यह है आपके होमवर्क। ये आपके होमवर्क हैं। इस वीडियो का गृह कार्य आपका है कि आपको ये होमवर्क बनाना है अपनी कॉपी में। आगे बढ़ें, वचन बदलिए। इन शब्द, इन, ये शब्द आपको आपकी पुस्तक के पाठ वाचन के बीच बीच में मिले होंगे, पाठ के बीच में ये शब्द आए होंगे, इनके आपको वचन बदलने हैं। डिग्री, डिग्रियाँ, ग में बड़ी की मात्रा थी, यहाँ छोटी की मात्रा और यहाँ आ गया। याद, यादें, घंटा, घंटे, कपड़ा, कपड़े, डिब्बा, डिब्बे। विलोम शब्द आरंभ, अंत, खुशी, गम, जीवन, मरण, शिक्षित, अशिक्षित, साहस, कायरता। पर्यायवाची शब्द दिन, दिवा, दिवस। दो पर्यायवाची लिखने हैं। दिन का दिवा, दिवस। भूमि, धरती, धरा। भूमि, धरती, धरा। कपड़ा, वस्त्र, वसन। बारिश, वर्षा, बरखा। शरीर, तन, देह। खाली स्थान भरो। यान जब पृथ्वी से उड़ान भरता है तो वे पल बड़े रोमांचक होते हैं। यान जब पृथ्वी से उड़ान भरता है तो वे पल बड़े रोमांचक होते हैं। रोमांचक ये शब्द खाली स्थान में भरना है।
डैश में खाना खाने का तरीका भी निराला होता है। स्पेसशिप, स्पेसशिप में खाना खाने का तरीका भी निराला होता है। स्पेस स्टेशन में रहने के कई लाभ हैं तो कई डैश भी। स्पेस स्टेशन में रहने के कई लाभ हैं तो कई हानियाँ भी। sunita Williams ने अपने साथियों के साथ मिलकर काम करने की डैश पेश की। sunita Williams ने अपने साथियों के साथ मिलकर काम करने की मिसाल पेश की। परिवार से दूर रहते हुए भी सुनीता अपने डैश से डगमगाई नहीं। परिवार से दूर रहते हुए भी सुनीता अपने ध्येय से डगमगाई नहीं, अपने ध्येय से, अपने लक्ष्य से डगमगाई नहीं। संक्षिप्त प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, sunita Williams का जन्म कहाँ हुआ था? sunita Williams का जन्म, जन्म कहाँ हुआ था? संयुक्त राज्य अमेरिका भी आप लिख सकते हैं, आप यूक्लिड शहर भी लिख सकते हैं, या आप चाहे तो पूरा लिख सकते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका के यूक्लिड शहर। सुनीता के माता-पिता का नाम क्या है? बोनी पांड्या और दीपक पांड्या। सुनीता ने पहली बार अंतरिक्ष में कब उड़ान भरी थी? 10 दिसंबर 2006 को। अंतरिक्ष में खाने की कौन सी चीज़ नहीं मिलती? आइसक्रीम। सुनीता कितने महीनों बाद धरती पर वापस लौटी? छः महीनों बाद। अब बारी विस्तृत प्रश्नोत्तर की। विस्तृत प्रश्नोत्तर में पहला प्रश्न है, रॉकेट बूस्टर के टेक ऑफ होते ही अंतरिक्ष यात्रियों को क्या समस्या होती? रॉकेट बूस्टर के टेक ऑफ होते ही पूरा पेट बेकाबू हो जाता है और पूरा शरीर हिलने लगता है। यही समस्या होती है अंतरिक्ष यात्रियों को। दूसरा प्रश्न, खाने के डिब्बे को खोलते ही क्या हुआ? ऐसा क्यों हुआ? खाने के डिब्बे को खोलते ही सारा खाना जोर से बाहर निकला और हवा में तैरने लगा। ऐसा कम गुरुत्वाकर्षण के कारण हुआ या कम गुरुत्वाकर्षण की वजह से हुआ। sunita Williams के अनुसार स्पेस स्टेशन में रहने के क्या फ़ायदे हैं? स्पेस स्टेशन में रहने पर उन्हें रोज़मर्रा के अनेक काम नहीं करने पड़ते और अपने ग्रह को नज़दीक से देख सकते हैं। यही उनके अनुसार, sunita Williams के अनुसार फ़ायदे थे। धरती पर लौटने पर sunita Williams सबसे पहले क्या करना चाहती थी? धरती पर लौटने पर sunita Williams सबसे पहले बारिश से भरे एक दिन का अनुभव करना चाहती थी। किन गुणों के कारण sunita Williams सबके लिए आदर्श बनी। किन गुणों के कारण? अपने साथियों के साथ मिलकर काम करने, अपने परिवार से दूर रहकर भी अपने ध्येय से नहीं डगमगाते हुए sunita Williams सबके लिए एक आदर्श बनी। तो इन प्रश्नोत्तर को, खाली स्थान भरो को, संक्षिप्त प्रश्न, प्रश्नों को, लिंग वचन परिवर्तन, पर्यायवाची, विलोम शब्द, इन सभी को आपको अपनी कॉपी में लिखना है और वाक्य बनाओ। आज आज का आपका गृह कार्य है। गृह कार्य के शब्दों को यानी वाक्य बनाओ के जो शब्द आपको दिए गए हैं उन्हें एक बार फिर से दोहरा लीजिए। मुश्किल, बारिश, आइसक्रीम, दिलेरी, मिसाल, इन शब्दों से आपको वाक्य बनाने हैं। आज का गृह कार्य आपका यही है।